ये कहानी है एक वाटर मॉन्स्टर की, जिसकी एक गांव में काफी दहशत थी। वह ऐसे लोगों की बलि देता था जो उसके बारे में जानना चाहते थे। मूवी की शुरुआत होती है और हमें एक रिपोर्टर को दिखाया जाता है जो ब्लैक वुड फॉरेस्ट में वाटर मॉन्स्टर को ढूंढने आया है और वो ये भी पता लगाना चाहता था कि उसके बहन की असली पेरेंट्स कौन है। वो अपनी बहन के लिए एक डायरी में मैसेज लिखता है कि मैं इस गाँव में तुम्हारे जन्म की सच्चाई ढूंढने आया हूँ, पर यहाँ आने के बाद मुझे वाटर मॉन्स्टर के बारे में पता चला, इसलिए इसकी सच्चाई मुझे जानना है और आशा करता हूँ कि तुम मुझे ढूंढने नहीं आओगी। अब वो अपने कैमरे को शुरू करता है और वाटर मॉन्स्टर का इंतजार करता है। उसे काफी डर लग रहा था, तभी उसे वाटर मॉन्स्टर दिखाई देता है। वो उसकी फोटो खींचता है पर वो गायब हो जाता है। तभी कोई उसका नाम पुकारता है, युआन। वो अब और भी डर चुका था। वो देखता है कि कोई उसकी बोट की तरफ बढ़ रहा है। ये वाटर मॉन्स्टर होता है जो उस पे हमला कर देता है। अब सीन शिफ्ट होता है और हमें जिया नाम के एक लेडी को दिखाते हैं। इसे इंस्पेक्टर झू ने गोद लिया था। जिया उसे शांगुई गांव में नदी के किनारे एक कॉफिन में मिली थी। इंस्पेक्टर झू का बेटा भी था और ये दोनों ही साथ साथ बड़े हुए थे। जिया शंघाई में एक फॉरेंसिक डिपार्टमेंट में काम करती थी, पर एक दिन किसी ने इसके पापा इंस्पेक्टर झू का मर्डर कर दिया, पर जिया ने इस केस को सॉल्व किया जिससे वो काफी फेमस हो गई थी। अब वह देखती है कि कोई उसे काफी सारे ब्लैंक लेटर भेज रहा था। उसका भाई युआन बताता है कि ये सब शांगुई गांव से आए हैं, इसीलिए वो बिना बताए एक चिट्ठी छोड़कर शांगुई गांव निकल जाता है, क्योंकि उसे जिया को उसके जन्म की सच्चाई भी बतानी थी। काफी दिन बीत चुके थे पर युआन की कोई खबर नहीं आई थी, इसलिए जिया शांगुई गांव आती है। यहाँ उसे एक कपल अपनी बच्ची को गलती के लिए वाटर मॉन्स्टर को माफी मांगते हुए दिखाई देते हैं। अब वो आगे बढ़ ही रही थी कि यहाँ कुछ गांव वाले एक बॉडी को दफनाने ले जा रहे थे, पर तभी उसे उस बॉडी के पास एक बैच दिखता है जो कि उसके भाई का था, इसलिए वो लाश से कपड़ा उठाती है, पर ये उसका भाई नहीं था। तभी एक औरत जोर जोर से चिल्लाने लगती है, तुम कौन हो और यहाँ क्यों आई हो? वो गन उठाती है और बुढ़िया से पूछती है कि मेरे भाई का मेडल उस बॉडी के पास कैसे आया? बुढ़िया बोलती है कि मुझे नहीं पता। तभी उस गांव का मेयर वहाँ आता है और उसे रोकता है और उसे पूछता है कि क्या तुम जिया हो? मुझे शंघाई ऑफिस से लेटर मिला है कि तुम आने वाली हो और मुझे तुम्हें इन्वेस्टिगेशन में हेल्प करने को कहा गया है। अब वो जिया को अपने साथ लेकर जाता है। जिया पूछती है, मेरे भाई का मेडल उसके पास कहाँ से आया? वो बताता है कि शायद उसने चुराया हो। वो ये भी बताता है कि यहाँ जो भी वाटर मॉन्स्टर के बारे में छानबीन या बात करता है उसे वाटर मॉन्स्टर मार देता है। मॉन्स्टर से बचने के लिए लोग उसकी पूजा करते हैं। अब वो उसे एक घर में लेकर आता है। यहाँ जिया के ठहरने की व्यवस्था की गई थी। इनफैक्ट युआन भी यहीं रहता था। मेयर बताता है कि काफी समय से मैंने युआन को यहाँ नहीं देखा, शायद वो कहीं चला गया है। ये जगह कुछ अजीब होती है। गांव वालों का मानना था ये जगह हॉन्टेड है। यहाँ उसे एक कमरा दिखता है जहाँ काफी फोटो रखी हुई थी। एक फोटो में उसे उसके भाई के साथ एक आदमी दिखता है जो उसे फ्यूनरल में मिला था। यहाँ उसे एक अलमारी भी दिखती है जिसे वो सब हटाते हैं। यहाँ एक दरवाजा था जो घर के पीछे की तरफ खुलता था। वो बाहर देखती है, वहाँ उसे कुछ फ्रूट्स दीवार पे रखे हुए दिखते हैं। वो मेयर को बोलती है कि अगर मेरे भाई की कोई भी जानकारी मिले तो मुझे खबर करना। अब मेयर वहाँ से चला जाता है। जिया एक कमरे की साफ सफाई करती है और सो जाती है, पर अचानक उसकी नींद खुलती है और वो देखती है कि कमरे में पानी भर चुका है। वो घर के बाहर जाना चाहती थी, पर तभी उसे वहाँ कोई रोते हुए दिखाई देता है। ये उसका भाई था। अब जैसे ही वो उसकी तरफ दौड़ती है, दरवाजा बंद हो जाता है। वह उसे खोलती है, ये एक कॉफिन होता है। उसे वहाँ एक फैमिली दिखती है और अचानक उसकी नींद खुलती है। वो एक सपना देख रही थी। उसे अलमारी से कुछ आवाजें आती हैं। जैसे ही वो अलमारी खोलती है, उसे एक बच्चा दिखता है जो वहाँ जिया की बंदूक लेके बैठा था। वो पूछती है कि तुम कौन हो? वह कहता है कि मेरा नाम टीनू है। वाटर मॉन्स्टर ने मेरे पेरेंट्स को मार दिया है और अब वो मुझे भी मार देगा। जिया उसे समझाती है, उसे खाना खिलाती है। तभी वहाँ किसी की आवाज आती है। टीनू वहाँ से भागकर छुप जाता है। यहाँ कोई छत पर चल रहा था। जिया उस पर निशाना लगाती है। टीनू भी उसके पीछे होता है। तभी एक आधी मछली यहाँ गिरती है, जैसे किसी जानवर ने उसे खाकर फेंका हो। टीनू डर जाता है और चिल्लाता है कि मॉन्स्टर आ गया। सुबह होती है। जिया और टीनू गांव में नाश्ता करने आए थे। यहाँ उसे वो आदमी दिखता है जो युआन के साथ फोटो में था। जिया कहती है कि तुम्हारे भाई ने युआन का मेडल चुराया था, पर वो काफी गुस्सा होता है और उसे वहाँ से जाने बोलता है। तभी वहाँ एक आदमी आता है। टीनू बताता है कि इनका नाम अंकल जीम है और इन्हें गांव की हर खबर रहती है। जिया उसे पूछती है कि मैं यहाँ अपने भाई युवान को ढूंढने आई हूँ, पर वो कहता है कि तुम जहाँ से आई हो वहाँ वापस चली जाओ। अब ये दोनों वहाँ से निकलते हैं। जिया पूछती है कि क्या किसी ने वाटर मॉन्स्टर को देखा है? टीनू बताता है कि जिसने भी उसे देखा वो मारा जा चुका है। अब वो वापस अपने घर में आती है। रात हो चुकी थी, तभी उसके दरवाजे पे कोई ठक ठक करता है। ये शीनू था। वह जिया को बताता है कि मेरा भाई चोर नहीं था, बल्कि वह वाटर मॉन्स्टर को ढूंढने में उसकी मदद कर रहा था और उसी ने वो मेडल मेरे भाई को दिया था। यहाँ वो जिया को युआन का कैमरा भी देता है और वहाँ से चला जाता है। अब वो जंगल से जा ही रहा था कि कोई उसका नाम पुकारता है, शीनू, जिससे वो काफी डर जाता है और वहाँ से भागता है, पर डर के मारे उसे समझ नहीं आता कि इस दिशा में जाना है। वो एक पेड़ को चिपक के बैठ जाता है, पर तभी उसके पीछे से दो हाथ आते हैं और उसे पेड़ के अंदर खींच लेते हैं। दूसरी तरफ हम जिया को देखते हैं जो कैमरे की रील को केमिकल से डेवलप करती है ताकि फोटो बनाई जा सके और यहाँ उसे फोटो में वाटर मॉन्स्टर दिखाई देता है। दूसरी तरफ हम शीनू के वाइफ को देखते हैं, जिसे पता चलता है कि सीनू वहाँ नहीं था। सुबह होती है, सबको उसकी लाश नजर आती है। जिया को उसके मौत की खबर मिल चुकी थी। सुबह होती है, ये दोनों रबर स्टैम्प बनाने वाले के पास पहुँचते हैं क्योंकि जिया को कोई इस गांव से लेटर भेजा करता था और उस पे एक स्टैम्प होता था और पूरे गांव में यही आदमी था जिसका नाम कीम था और ये स्टैम्प का काम करता था। जिया उससे स्टैम्प के बारे में पूछती है, जिससे वो काफी गुस्सा होता है और कहता है कि तुम छानबीन मत करो, नहीं तो सब मारे जाएंगे। तभी कीम की वाइफ बोलती है कि अपनी बेटी की तबीयत बिगड़ रही है, इसीलिए सभी गांव वाले वहां आते हैं और वाटर मॉन्स्टर की प्रार्थना करते हैं। जिया बोलती है कि इसे मलेरिया हुआ है, इसे किसी मॉन्स्टर ने सजा नहीं दी है। वो उसे कुछ दवाई देती है जिससे उस लड़की को होश आ जाता है। अब टीनू और जिया वापस अपने घर की तरफ निकलते हैं, पर तभी उन्हें वहाँ कोई होने का शक होता है। ये एक लड़की होती है जो उन्हें बुला रही होती है। टीनू बताता है कि ये गूंगी है। वो इशारे में बताती है, मैंने पेपर में तुम्हारी फोटो देखी थी और मैंने ही तुम्हें लेटर लिखे थे ताकि तुम इस गांव में आके छानबीन करो। वो ये भी बताती है कि तुम जहाँ रहती हो मैं वहाँ वाटर मॉन्स्टर के लिए फ्रूट्स रखती हूँ ताकि वो गांव वालों को ना मारे। वो ये भी बताती है कि रास्ते में एक कुआं है जहाँ से वो वाटर मॉन्स्टर आता है। अब वो वहाँ से चली जाती है, पर रास्ते में उसे पोस्टमैन मिलता है। वह कहता है कि मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगा, पर तभी पीछे से एक आवाज आती है और दोनों मारे जाते हैं। दूसरी तरफ हम जिया को देखते हैं जो उस कुएं के अंदर जाती है जहाँ एक काफी बड़ी गुफा होती है, जहाँ उसे एक लाश दिखती है जो घास से ढकी हुई थी। वो घास को हटाती है। ये और कोई नहीं बल्कि उसका भाई युआन था जो कि मर चुका था। उसे देखकर वह काफी भावुक होती है। टीनू कहता है कि इसे भी वाटर मॉन्स्टर ने मारा है। अगले सीन में हम गूंगी लड़की और पोस्टमैन को देखते हैं जिन्हें पेड़ पे लटकाया गया था। ये दोनों मर चुके थे। जिया भी यहाँ पहुँचती है। वह समझ चुकी थी कि इन्हें वाटर मॉन्स्टर ने ही मारा है। अब वो अपने भाई युआन का अंतिम संस्कार करती है और घर पहुँचती है। उसने ठान लिया था कि अब वो बदला लेकर रहेगी और गांव वालों को उस मॉन्स्टर से आजादी दिलाएगी। अब ये दोनों एक बोट से ब्लैकवुड फॉरेस्ट की तरफ निकलते हैं और उसी जगह पहुंचते हैं जहां वाटर मॉन्स्टर की मूर्ति थी। युवान भी यहीं आया था। ये लोग मॉन्स्टर का इंतजार करते हैं। तभी टीनू को वो आते हुए दिखाई देता है। जिया उसे गोली मारना चाहती थी पर वो पानी में छुप जाता है। अब वो बड़ी तेजी से इनकी तरफ आता है। जिया उसे गोली मारती है पर वो बच जाता है। जिया को वो कहीं नजर नहीं आता, पर तभी वो बोट में छेद करके टीनू को नीचे खींचने लगता है। जिया बंदूक चलाती है और जल्दी से टीनू को ऊपर खींचती है, पर मॉन्स्टर इन पे हमला करता है, पर ये उससे बच जाते हैं। अब वो वापस आता है और जिया पे हमला करता है। जिया पानी में गिरने वाली होती है कि मॉन्स्टर उसके बाल पकड़ लेता है और उसे पानी में खींचता है, पर जिया बंदूक से गोली चलाती है जिससे वो उसे छोड़ देता है और वहाँ से भाग जाता है। तभी वहाँ गाँव वाले आते हैं और कहते हैं कि ब्लैक वुड फॉरेस्ट में आने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। अब सीन शिफ्ट होकर गांव में आता है। पूरे गांव वाले वाटर मॉन्स्टर से प्रार्थना कर रहे थे। यहाँ हम अंकल कीम को भी देखते हैं जो काफी गुस्सा थे। वो कहते हैं कि जिया ने वाटर मॉन्स्टर को परेशान किया है और इसके कारण वाटर मॉन्स्टर पूरे गांव के लोगों को मार देगा, इसलिए हमें जिया को सजा देना जरूरी है। पर तभी मेयर वहां आता है और कहता है कि ये हमारे गांव की गेस्ट है, इसे शंघाई सिटी के ऑफिस ने यहाँ भेजा है, अगर इसे मार दिया तो सोल्जर यहाँ आएंगे और कोई नहीं बचेगा। अंकल कीम बोलते हैं कि ठीक है, हम तीनों की बलि देंगे। ये सुनते ही जिया गन उठा लेती है और एयर फायर करती है। सभी लोग मूर्ति के सामने बैठकर क्षमा याचना करते हैं। जिया बोलती है, ये कोई गॉड नहीं है, इसने मेरे भाई को ही नहीं बल्कि गांव वालों को भी मारा है और तुम इसको गॉड मानते हो, इसकी पूजा करते हो। और वो मूर्ति पे गोली चलाती है और उसे तोड़ देती है। यहाँ वो विलेजर को एक लेटर भी दिखाती है कि उसे इस गांव में वाटर मॉन्स्टर की छानबीन करने भेजा गया था। अब वो फिर से ब्लैकवुड फॉरेस्ट जाती है और तालाब के किनारे खड़ी होती है। तभी गांव वाले भी वहां आते हैं। वो चाहते थे कि जिया का साथ दे ताकि वाटर मॉन्स्टर को पकड़ा जा सके। जिया पूछती है कि तुम्हें वाटर मॉन्स्टर से डर नहीं लगता? वो कहते हैं हम में से हर किसी ने अपना कोई खोया है और खास करके अपने बच्चों को। इस गांव में सबसे ज्यादा बच्चे गायब होते हैं, इसीलिए अब हम उसे पकड़ के ही रहेंगे। इससे पहले तुम्हारे भाई ने उसे पकड़ने की कोशिश की थी पर वो मारा गया। जो युवान ने मॉन्स्टर को पकड़ने के लिए एक ट्रैप का डिजाइन किया था। अब ये लोग उस मैप के हिसाब से ही उसे पकड़ने की पूरी तैयारी करते हैं। वो जंगल और गुफा में एक ट्रैप लगाते हैं जिससे वाटर मॉन्स्टर को पकड़ा जा सके। अब सारी तैयारी पूरी हो चुकी थी। जिया तालाब में उतरती है और वाटर मॉन्स्टर का इंतजार करती है। यहाँ हम उस वाटर मॉन्स्टर को देखते हैं जो काफी डरावना लग रहा था। वो धीरे धीरे जिया की तरफ बढ़ता है और जिया के पास पहुँचता है। जिया बोलती है कि तुमने मेरे भाई को मार डाला और उस पे चाकू से हमला करती है, पर वो चाकू निकालता है और उसे जोर से धक्का देता है। विलेजर ने यहाँ ट्रैप लगाया था जिससे उसे बांधकर पेड़ की तरफ खींचा जाता है। अब वो वापस जिया की तरफ बढ़ता है पर विलेजर जिया को खींच लेते हैं। मॉन्स्टर पानी के बाहर आता है और जिया के पीछे भागता है, पर रास्ते में काफी ट्रैप लगाए थे। विलेजर उस पे हमला करते हैं पर वो सब ट्रैप से बच के निकलता है। ये लोग उस पे एरो से हमला करते हैं पर वो काफी तेज था। अब जिया जल्दी से गुफा में आती है क्योंकि इनका प्लान था अगर मॉन्स्टर बाहर बच गया तो उसे गुफा में पकड़ा जा सके। अब वो धीरे धीरे गुफा के अंदर आता है और उसके लिए जो ट्रैप लगाया गया था वो ऊपर ही अटक जाता है। मॉन्स्टर ने ये देख लिया था, इसलिए वो एक विलेजर पे हमला करता है। जिया उस पे गोली चलाती है और सबको गुफा के बाहर भागने बोलती है। मॉन्स्टर यहाँ एक एक को मार देता है। अब वो जिया पे हमला करता है जिससे वो बेहोश हो जाती है। अब लोग वहाँ से भाग चुके थे। जिया को होश आता है। वो वाटर मॉन्स्टर को अपनी तरफ आते हुए देखती है। मॉन्स्टर उसे कुछ बताने की कोशिश करता है। यहाँ एक बुढ़िया भी होती है। वो कहता है कि तुम इसी गांव की हो और वो लेडी तुम्हारी माँ है। पर तभी विलेजर मॉन्स्टर पे हमला करते हैं और उसे पिंजरे में कैद कर लेते हैं और जिया को घर लेकर आते हैं। जिया की नींद खुलती है। टीनू बताता है कि वाटर मॉन्स्टर पकड़ा गया है। दूसरी तरफ हम मेयर को देखते हैं जो उन लोगों की तारीफ कर रहा था जिन्होंने मॉन्स्टर को पकड़ा था। इधर जिया को उसके भाई का लेटर मिलता है जिसमें लिखा था कि गांव में जो लोग मारे गए उन्हें वाटर मॉन्स्टर ने नहीं मारा बल्कि वो कोई और है। अंकल झू और मेयर ये दोनों गैंगस्टर हैं, इसलिए तुम इनकी छानबीन करना। तभी उसे बाहर विलेजर के चिल्लाने की आवाज आती है। वाटर मॉन्स्टर पिंजरे से भाग गया था और यहाँ उन्हीं चार लोगों की लाशें पड़ी थी जिन्होंने उसे पकड़ा था। विलेजर जिया को पकड़ के लाते हैं और उसे पिंजरे में कैद कर देते हैं। अंकल झू बोलते हैं कि तुम्हारे वजह से लोग मारे गए, तुमने पूरे गांव को संकट में ला दिया है, अब वाटर मॉन्स्टर सबको मार देगा। यहाँ हम उस बुढ़िया को भी देखते हैं जो गुफा में दिखी थी। ये लोग उसे पानी में फेंक देते हैं। यहाँ मेयर ने वाटर मॉन्स्टर की नई मूर्ति स्थापित की थी। मेयर जिया को बोलता है, अगर तुम यहाँ जो कुछ हुआ वो भूल जाओ तो मैं तुम्हें यहाँ से निकाल कर वापस शांघाई सिटी में भेज सकता हूँ। पर वो बोलती है कि तुमने इस गांव में क्या किया वो शांघाई सिटी ऑफिस को पता है और वो लोग तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। पर वो कहता है कि तुमने पहले ही ऑफिस में लेटर भेजा है कि यहाँ सबको वाटर मॉन्स्टर ने मारा है, इसलिए कोई तुम पे विश्वास नहीं करेगा, पर मैं तुम्हें सच्चाई बताऊंगा। अब कहानी आती है पास्ट में, जहाँ दो लोग जिया की माँ को कुएं में फेंक रहे थे। वह जिया को कहते हैं कि अपने छोटे भाई को लेकर भाग जाओ, नहीं तो ये लोग तुम्हें भी मार देंगे। जिया वहाँ से भागती है। तभी एक आदमी वहाँ आता है और जिया से कहता है कि मैं तुम्हारे पापा का दोस्त हूँ, तुम्हारे भाई एक बीमारी की वजह से काफी अजीब दिखने लगा है। विलेजर उसे मॉन्स्टर कहते हैं और वह उसे मार देंगे, इसलिए तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा भाई कहाँ है। जिया अपने भाई को बुलाने के लिए बांसुरी बजाती है और हम उसे आते हुए देखते हैं। तभी वो आदमी उस पे हमला कर उसे पकड़ लेता है। ये देखकर जिया बेहोश हो जाती है। ये आदमी और कोई नहीं बल्कि मेयर था। मेयर ने जिया को मरा समझकर एक कॉफिन में रखकर नदी में छोड़ दिया था। अब जिया को अपने जन्म की सच्चाई पता चल चुकी थी। तभी टीनू एक बोट में वहाँ आता है और गांव वालों को बताता है कि ब्लैक वुड फॉरेस्ट के गुफा में काफी बच्चों को कैद करके रखा गया है। अंकल झू और मेयर ये सुनकर चौंक जाते हैं, शायद उनका राज अब खुलने वाला था। यहाँ एक आदमी गांव वालों को बताता है कि अंकल झू और मेयर गैंगस्टर है और वो बच्चों से इलीगल काम कराते हैं। उन्होंने बच्चों को कैद करके रखा है। जिया भी आजाद हो चुकी थी। हम मेयर और झू को देखते हैं जो बोट से भाग रहे थे। अंकल झू बोलते हैं कि ये सब तुम्हारे वजह से हुआ है, मैं तो सिर्फ तुम्हारा साथ दे रहा था। इससे मेयर को काफी गुस्सा आता है और वो अंकल झू को मार देता है। अब वो गुफा में पहुंचता है। हम उन सभी बच्चों को देखते हैं जिन्हें गुफा में कैद करके रखा था। यहाँ इन्हें बंधुआ मजदूर बना के रखा गया था। जिया और टीनू भी यहाँ पहुँचते हैं। टीनू बच्चों को बोलता है कि हम तुम्हें बचाने आए हैं, पर वो कोई रिप्लाई नहीं देते।
जिया टीनू को बोलती है कि तुम बच्चों को बाहर लेकर जाओ, मैं मेयर को ढूंढती हूँ। अब वो गुफा के और अंदर चली जाती है। इधर एक आदमी ने टीनू को देख लिया था, इसलिए वो उस गुफा का दरवाजा बंद कर देता है और उस जगह पानी छोड़ देता है, जिससे वहाँ पानी भरना चालू हो जाता है। इधर जिया की मेयर के गुंडों से काफी लड़ाई होती है, पर जिया एक एक करके सभी को मार देती है और आगे बढ़ती है, पर मेयर उस पर हमला कर देता है। अब वो वाटर मॉन्स्टर को बुलाता है और उससे कहता है कि ये तुम्हारी बहन है जो बचपन में तुम्हें छोड़कर भाग गई थी। तुम्हारे ऐसे रूप को देखकर तुम्हारे पेरेंट्स ने भी तुम्हें छोड़ दिया था। विलेजर तुम्हें मारने वाले थे, पर मैंने तुम्हें बचाया और यहाँ छुपाया, जिससे आज तक तुम जिंदा हो। मेयर उससे कहता है कि जिया को मार दो, पर वो मेयर की तरफ बढ़ता है। ये देखकर मेयर उसे शूट करता है, पर जिया बीच में आ जाती है और गोली उसके हाथ में लग जाती है। ये देखकर मॉन्स्टर उस पर हमला करता है और उसे मार देता है। अब वो जिया के पास आता है। जिया उसे बताती है कि मैं अपनी याददाश्त खो चुकी थी, पर हमेशा ही मुझे अपने जन्म की सच्चाई जाननी थी, जो आज मुझे पता चली है। मॉन्स्टर अब वहाँ से गुफा में जाता है जहाँ सभी बच्चे थे। वो काफी घायल हो चुका था। जिया भी यहाँ पहुँचती है, पर वह मर जाता है। गाँव वाले भी वहाँ पहुँच चुके थे और अपने बच्चों को देखकर वो सभी लोग बहुत खुश होते हैं। सुबह होती है और जिया वापस अपने शंघाई सिटी चली जाती है, क्योंकि उसे अब सब कुछ याद आ चुका था जिसके लिए वो यहाँ आई थी। और यहाँ मूवी खत्म होती है। दोस्तों, चैनल को प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करें।